हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल के अमकल प्री गाडनिंग यह देखें यह बिकुल वेस्ट है यह मेरे लिए पूजा आटा का हमारे जो लोकल एरिया में आटा बिकता है उसका यह बैग है तो ग्रो वैग जो होते हैं या फिर इस तरह के बैग है या फिर डिटर्ज लिए टो यह मैने बढलता है इसमें और यह है मेरे कौछ को भी तो मैं इसमें इसी तरह से भरती अब देख लीजी इस Worender डाली है मैंने शुरू से ही और एक लियर मिट्टी की सबसे पहले माने मिट्टी डाली है फिर यह इतनी बड़ी यह डाली है तो बहुत ही कम मिट्टी में बिना गमले के आप गार्डिंग कर सकते हो और आप कहो कि हमारे पास गमले नहीं है यह हम शिप्टिंग में हमें परशान हो जाती है तो हम ऐसे कैसे लगा सकते हैं तो इस तरह से आप अपने गार्डन की स्वेल को रेडी कर लीजिए और इसमें क्या होता है यह नीचे नीचे तो यह खाद बनती रहेगी जो लगाई है मैंने इसमें जो मैंने ब्रांचे बगारा भी डाली है काफी मोटी मोटी तक डाल दिये म होगो इसमें डिकम्पोज होके खाद बनती रहेगी ठीक है और कुछ इतनी थोड़ी सी मैंने कभूतरों की बीट होती है वह नीचे डाल दिए तो यह भी चार-पास महिने में यह भी डिकम्पोज हो जाएगी और इधर यह बीडिकम्पोज हो जाएगा तो इसमें बेस तो यह मैंने मिट्टी डाली है और फिर इसके उपर से चाहें तो एक बार फिर लेर लगा सकते हैं पर मेरे पास इस समय नहीं है और मैं एक थोड़ी सी इतनी सी यह मैं गोबर की खाट डालूंगे इस तरह से ऐसे तो इसमें जो भी एग होंगे केचुव के जो बर्म के एग ह मैंने लगए जिसकी वैसे यह इसे इसे खाने लगेंगे यह डाल दूगि फिर आप इसमें ओ यह लगा सकते हैं क्योट बहुत इसली लग जाएगा कोई टिंशन शन आप खशानी नहीं गया अराम से छल जाएगा तोक भी प्लान्ट जैसे अब बह bouर मैं ज्यादा प्लांट भी रेडी हो जाएंगे अगर आपको ऐसा लगता है कि देखने में भद्धे लगते हैं तो कोई नहीं बड़े-बड़े प्लांट की पीची में रख भीजिए जैसे यह मैंने यह गुल्दावदी रखिए इसके उचीटे रखे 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 उंचा करके रख दीजि तो इस तरह साब अपने प्लांट को रेडी कर दीजिए बहुत इजिली रेडी हो जाते हैं मैंने शुरुगात की थी तो इसी तरह के कैरी बैग यूज किये थे जो टैन केजी के जो टाइट वगरा के पॉली बैग आते हैं उनमें मैंने बहुत लगाय थे आप मेरे प्रान बैटन में लगाय थे शुरुगात में आप देख सकते हैं फिर मैंने धीरे-धीरे करके सीमेंट वाले सीमेंट के गंबले बना थे खुद घर पे तो मैंने यूज किया था तो आप इस तरह से एक लेर मिट्टी की और एक लिएर खाद की फिर एक लिएर मिट्टी की इसमें थोड़ी सी जगह होती है इसमें जो चेक बने होती है जो मैं बुलाई की होती है तो इसमें पानी रुखने का चांस नहीं रहता है बस इसलिए रखना जरूरी होता है कि अगर आपकी मिट्टी जो यह पॉट है इसमें टच ना हो चट पे वनना ये चट पे टच हो जाएगा तो इसमें फिर मिट्टी सीलन की प्रॉब्लम मा सकती इसलिए मैं लगाने के करी हो इसे दो फायदे होंगे प्रेट लगाने के आप इस तरह से लगा कर रख सकते हो इससे दो फायदे हो एक तो आपको कंपोस्टी यह वह यूज में आ जाएगी ठीक है दूसरा आ इसे यूज कीजिए आपके प्लांट बहुत अच्छे रहेंगे और आपकी जो गार्णिंग का बहुत मैं है वह भी पूरा हो जाएगा दूसरे आपकी यह समझसा भी खत्म हो जाएगी कि हमें यहां बहां दोरना पड़ता है तो हम इन्हें कैसे लेके जा सकते हैं गमलों को तो जब आप जाएं तो इन्हें अगर रखना चाहें तो बहुत लाइट बेट होते हैं आईजी ली रख भी जाएंगे और ना रखना चाहें तो आप इन सोला इंसे भी ऊचिए देखिए आप बिलीन करेंगे देखिए ।ो इनकी हाइट इस देखना नहीं ही रह गया यह इनकी इतनी हो गई है तो यह बड़े हैं काफी बड़े बड़े आप उसमें पासकते हैं चाहे तो आप डहली अब अब भी आको कर शक्ते हैं और गुल्द प्लाइबरी करेंगे मैं बहुत ट्राइब किया है मैंने बहुत लगाए है तो कोई दिक्केत नहीं है इबन मैंने गत्य के डिब्बे में भी प्लाइब लगाए है और बहुत अच्छे से चले हैं बस आपको देखने में अगर लगता है कि बुरे लग रहे तो आप इनों उल प्लाइब करेंगे बहुत अच्छे लगेंगे मैंने तो ऐसी भर दिया है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं है बहुत बीजी हो जाती हूं गार्डन में पांच-पांच घंटिया भी निकाल रही है तो इस तरह से आप अपने गार्डन की केर किजिए देखिए कितने हल्ग है कितने लाइट वेट आप कहीं से भी किदर भी शिफ्ट कर सकते हूं तो यह बहुत अच्छा रहता है अगर मार्केट से लेना चाहते है उसकी जगह आप इन्हें यूज कर सकते हैं और सिंपली यूज कीजिए बढ़ी हरेंगे बहुत अच्छे से चलेंगे मैंने जो परान सभी अपने रिलेटव को भी शेयर कीजिएगा है तो नए वीडियो के साथ आप से फिर मिलेंगे नए इंफर्मेशन के साथ आप से फिर मिलेंगे तब तक गार्णिंग करते रहें खुश रहें बाइबाइ फ्रेंड्स